Good afternoon everyone, आप सभी का फिर से स्वागत है Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं अभिषेक गौरहा और हम डील कर रहे हैं current affairs. आज उस सीरीज में है ट्यूसडे और आज हम डील करने वाले हैं क्या, छत्तीसगढ़ पर बेस्ड, छत्तीसगढ़ की समसामयिकी पर बेस्ड किस प्रकार से हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं, उनको हम समझने की कोशिश करेंगे। और ये जो वीडियो होगा ये हमारा बेस्ड होगा किस पर, कल यानी कि सोमवार को हमने जो current affairs डील किया था सब्जेक्टिव, उस पर बेस्ड होगा। आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। तो सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के पास में है, What is the name of document being prepared by Rajya Niti Aayog as a vision document for developed Chhattisgarh? विकसित छत्तीसगढ़ के लिए विजन डॉक्यूमेंट के रूप में राज्य नीति आयोग द्वारा तैयार किए जा रहे दस्तावेज का नाम क्या है? अमृतकाल छत्तीसगढ़ विजन 2024, अमृतकाल छत्तीसगढ़ विजन 2000 मिशन 2047, माफ कीजिएगा, अमृतकाल छत्तीसगढ़ विजन 2047, अमृतकाल छत्तीसगढ़ मिशन 2047, अमृतकाल छत्तीसगढ़ विजन 2050 या फिर अमृतकाल छत्तीसगढ़ मिशन 2050। ठीक है, तो आप लोग ऑप्शंस देखेंगे और इसका क्या करेंगे, जवाब देंगे। अमृतकाल छत्तीसगढ़ विजन 2047, अमृतकाल छत्तीसगढ़ मिशन 2047, अमृतकाल छत्तीसगढ़ विजन 2050 या फिर अमृतकाल छत्तीसगढ़ मिशन 2050। आप सभी से अनुरोध रहेगा या तो अपने पेन कॉपी अपने साथ में रखेंगे या फिर हमारे कमेंट सेक्शन का यूज करेंगे। अपना स्व अवलोकन करने के लिए ये जरूरी है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि छत्तीसगढ़ अमृतकाल छत्तीसगढ़ विजन 2047। ये होगा उस डॉक्यूमेंट का नाम जो राज्य नीति आयोग द्वारा क्या किया जा रहा है, प्रिपेयर किया जा रहा है। कल ही हमने देखा है राज्य नीति आयोग जो है वो छत्तीसगढ़ में नीति निर्माण के लिए या फिर हम बोले प्लानिंग के लिए, छत्तीसगढ़ में कैसे प्लान करके हम डेवलपमेंट करेंगे उसके लिए जो शीर्षस्थ संस्थान है, अपेक्स बॉडी है, वो है कौन सी, राज्य नीति आयोग। हमने देखा था <clears throat> सबसे पहले ये सन 2001 में एक बोर्ड के रूप में क्या हुआ था, स्थापित किया गया था, स्टेट प्लानिंग बोर्ड के रूप में। सन 2010 में इसे क्या बना दिया गया था, स्टेट प्लानिंग कमीशन बना दिया गया था या फिर आयोग बना दिया गया था। और अभी हाल ही में 2024 में इसे क्या कर दिया गया है, आयोग से बदल करके इसको क्या कर दिया गया है, नीति आयोग बना दिया गया है, राज्य नीति आयोग इसे क्या दे दिया गया है, नाम दे दिया गया है। तो Mains के लिए भी आप लोग रेडी रहेंगे, राज्य नीति आयोग के सोपान के लिए, द डेवलपमेंट ऑफ राज्य नीति आयोग के लिए आप लोग रेडी रहेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। What will be the name of community centers to be developed in villages of Chhattisgarh for employment promotion of uh, women? महिलाओं के रोजगार संवर्धन के लिए छत्तीसगढ़ के गांवों में विकसित किए जाने वाले सामुदायिक केंद्रों का नाम क्या होगा? सामुदायिक केंद्रों का नाम क्या होगा? या फिर ये भवन भी आप बोल सकते हैं इसको, ये कम्युनिटी बिल्डिंग्स के रूप में होने वाली हैं, बिल्डिंग्स या फिर भवन। तो इनका नाम क्या होगा? ए मैत्री सदन, या फिर बी महतारी सदन, सी आ, माता दाई सदन, या फिर डी दाई दीदी सदन। दाई दीदी सदन। तो इनमें से क्या होगा आपका ऑप्शन, बताएंगे इसको। मैत्री सदन, महतारी सदन, दाई दीदी दाई दीदी सदन, या फिर <clears throat> दाई माता दाई सदन। माता दाई सदन, यहां पर ही आ जाएगा माता दाई सदन। तो यहां पर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। मतलब छत्तीसगढ़ में महिला उत्थान और महिला सशक्तिकरण के माध्यम से गांवों का, गांव ग्राम पंचायतों का सर्वांगीण विकास करने के लिए एक नया स्कीम लेकर के आ रही है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट, जिसमें क्या होगा, महिलाओं के रोजगार के संबंध में एवं उनको काम करने के लिए एक स्पेशल प्लेस प्रोवाइड करने के लिए महतारी सदनों का निर्माण किया जाएगा। और ये कैसे निर्माण किया जाएगा? चरण में, चरणबद्ध तरीके से किया जाएगा, मतलब फेजेस में इसका निर्माण कराया जाएगा। और जो पहला फेज होगा, फर्स्ट फेज, इसमें हर ब्लॉक में दस महतारी सदनों का निर्माण करना है। दस महतारी सदन इन एवरी ब्लॉक। और इसका मतलब क्या हो जाएगा, हमारे छत्तीसगढ़ में टोटल कितने ब्लॉक्स हैं, एक सौ छियालीस, और हर जगह कितने होंगे, दस महतारी सदन होंगे। तो ये टोटल आपका चौदह सौ साठ महतारी सदन पहले चरण में क्या करना है आप लोगों को, निर्माण करने का लक्ष्य रखा गया है। अगला क्वेश्चन देखे हैं, <clears throat> Which scheme of Chhattisgarh is to be operation in line with the Govardhan scheme of central government? Chhattisgarh की कौन सी योजना केंद्र सरकार की गोवर्धन योजना के अनुरूप क्रियान्वित की जाएगी? <clears throat> तो केंद्र सरकार में चलने वाली गोवर्धन योजना के अनुरूप छत्तीसगढ़ में कौन सी योजना क्रियान्वित की जाएगी? क्या ये गौठान स्कीम है, क्या ये आपका गोधन स्कीम है, क्या ये गोधन अभ्यारण्य है, या फिर गोवंश अभ्यारण्य है, या फिर इनमें से कोई नहीं है? इसका आंसर आप लोग जल्दी से देंगे।
गोठान योजना, गोधन योजना, गोवंश अभ्यारण्य या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हमने कल ही अपने वीडियो में देखा है, जो पिछली सरकार नरवा गरवा गुरवा बाड़ी नामक एक पूरा योजना, बहुउद्देशीय योजना आपका लेकर के आई थी छत्तीसगढ़ में, उसमें से एक था आपका गोठान निर्माण करना, या कि जो नरवा गरवा गुरवा बाड़ी था उसमें से <clears throat> जो गरुआ है उसके लिए हमको क्या करना था, गोठानों का निर्माण करना था, है ना। और उन्हीं गोठानों का अब विस्तार करके जो वर्तमान हमारी सरकार है उसने क्या किया है, उसे गोवंश अभ्यारण्य का नाम देकर उसमें विस्तार करने का क्या किया है, प्लान किया है। तो ये क्वेश्चन आप लोगों का डायरेक्टली आ जाएगा और इसका आंसर हो जाएगा गोवंश अभ्यारण्य। अगला क्वेश्चन देखते हैं, where is Shiv Sagar dam located. ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, पहले क्वेश्चंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है लेकिन ये भी, ये थोड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट है बाकियों से। मुंगेली, बिलासपुर, गौरेला पेंड्रा मारवाही या फिर कबीरधाम। शिव सागर बांध कहाँ स्थित है? हमने कल देखा है greater sand plover, greater sand plover नामक एक प्रवासी पक्षी है जो छत्तीसगढ़ में दूसरी बार देखने को मिली है। इससे पहले ये 2004 में देखने को मिली थी रायपुर के आसपास, है ना। तो ये कौन सा जगह है, ये कहाँ देखने मिला है? ये हमको देखने मिला है शिव सागर बांध में। अब ये शिव सागर बांध कहाँ पर है ये हमको बताना है। मुंगेली, बिलासपुर, गौरेला पेंड्रा मारवाही या फिर कबीरधाम। जवाब देंगे इसका। तो ये हो जाएगा इसका option number B, option number B Bilaspur में स्थित है कौन? शिव सागर बांध। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who has recently been appointed as the first female general manager of South Eastern Central Railway? Very important और ये एक्सपेक्टेड है, ये आगामी किसी ना किसी एग्जाम में आप लोगों को ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा। हाल ही में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे की पहली महिला महाप्रबंधक के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? और ये बहुत ही स्ट्रिक्ट व्यक्ति हैं, है ना, और इन्हें स्पेशली इनवाइट किया गया है ताकि ये हमारे साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे की जो बदहाली है उसे सुधार सके, अपने डिसिप्लिन को क्या कर सकते हैं, अपने डिसिप्लिन का ऑरा फैला सके पूरे साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे में। A Smriti Katelia, B Santoshi Chauhan, C Rajkumari Tiwari या फिर D Neenu Iteria. A Smriti Kutelia, B Santoshi Chauhan, C Rajkumari Tiwari या फिर डी नीनू इटेरा।
कौन है जिन्हें एसईसीआर का साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे यानी एस ई सी आर, जिसका मुख्यालय कहाँ है? बिलासपुर छत्तीसगढ़ में, इसकी महाप्रबंधक बनी है। तो ये हो जाएंगे आपके ऑप्शन नंबर डी, जिनका नाम है क्या? नीनू इटेरा। ये आपके तमिलनाडु से हैं। ये तमिलनाडु में अपनी सेवाएं दे रही थी रेलवे को, साउथ रेलवे को। उसके बाद इन्हें विशेष रूप से यहाँ छत्तीसगढ़ में बुलाया गया है। अगला question, where is the headquarter of South Eastern Central Railway located? दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अभी हमने देखा है, तो ये कहाँ पर है आपका? ऑप्शन नंबर बी बिलासपुर। बहुत ही आसान सवाल है, बहुत ही आसान सवाल। छोटे बच्चे को भी उठा करके अगर पूछेंगे तो वो भी तुरंत का तुरंत इसका जवाब देगा। In which amongst the following tribal culture it is a <clears throat> tradition to leave the house and shift to a new one after death of any family member? निम्नलिखित में से किस आदिवासी संस्कृति में परिवार के किसी सदस्य की मृत्यु के बाद घर छोड़कर नए घर में चले जाने की परंपरा है? जैसा कि कल हमने देखा, ट्राइबल आपका डिपार्टमेंट का एक आ, <coughs> रिपोर्ट आया है जिसमें ये बताया गया है ये जो पर्टिकुलर जनजाति है वो स्थायी निवास ना होने के कारण, स्थायी निवास ना होने के कारण, परमानेंट रेसिडेंस ना होने के कारण ये समाज की मुख्य धारा में नहीं जुड़ पा रही हैं, अतः प्रयासों के बाद भी सरकार के। तो ये कौन सी जनजाति है, इनका कारण क्या है? क्योंकि ये अपना घर छोड़ देते हैं। अगर इनके घर में किसी की मृत्यु हो जाती है तो ये लोग अपना घर छोड़ करके ही कहाँ चले जाते हैं, दूसरे घर में चले जाते हैं। इसलिए ये कभी पक्का घर नहीं बनाते हैं। दे डू नॉट मेक पक्का हाउसेज, दे लिव इन कच्चा हाउसेज, या फिर जो कच्चे घर होते हैं आपके मड से बनाए हुए, पत्तों से बनाए हुए, वहां रहते हैं ये लोग। और यहाँ पर आपका ऑप्शन है ए भुंजिया, बी पंडो, सी बैगा या फिर डी पहाड़ी कोरबा। आप लोग बताएंगे इनमें से कौन सा वो जनजाति है जो अपने परिवार के किसी सदस्य की मृत्यु के बाद सीधा घर छोड़ करके ही दूसरे घर में शिफ्ट हो जाती है। <clears throat> ए भुंजिया, बी पंडो, सी बैगा या फिर डी पहाड़ी कोरबा। तो इसका आंसर आप लोगों के पास में हो जाएगा क्या? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पहाड़ी कोरवा। ये पहाड़ी कोरवा हैं। आप लोगों को पता है आपके छत्तीसगढ़ का एक डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है कोरबा, और कोरबा का जो नाम है वो इन्हीं कोरवा से लिखा गया है। मतलब कोरबा का जो नाम मिला है वो इन्हीं कोरवा से मिला है। और कोरवा की दो दो अलग अलग क्या है <clears throat> समुदाय है। एक है आपका दिहाड़ी कोरवा, दिहाड़ी कोरवा, और एक है पहाड़ी कोरवा।
ये जो पहाड़ी कोरवा होते हैं ये पहाड़ों में निवास करते हैं अपने नाम के अनुरूप, और ये जो दिहाड़ी कोरवा है ये पहाड़ों से नीचे उतरकर कहाँ रहने लग गए हैं, ये रहने लग गए हैं आपका प्लेन मैदानी क्षेत्रों में रहने गए हैं। और <clears throat> जो ये पहाड़ी कोरवा है यही है आपकी क्या, छत्तीसगढ़ के सात विशेष पिछड़ी जनजातियों में से एक है ये पहाड़ी कोरवा। ओवरऑल कोरवा नहीं है क्योंकि कोरवा में दिहाड़ी कोरवा भी है, पहाड़ी कोरवा भी है। तो जो विशेष रूप से पिछड़ी जनजाति है वो कौन सी है, पहाड़ी कोरवा है। और इन लोगों का समाज की मुख्य धारा में विकास नहीं हो पा रहा है क्योंकि इनके पास में क्या नहीं है, स्थायी निवास नहीं है, क्योंकि ये घर छोड़ करके चले जाते हैं किसी की मृत्यु के बाद में। अगला देखते हैं, <clears throat> छत्तीसगढ़ की किस जनजाति को छत्तीसगढ़ राज्य सरकार द्वारा विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूह घोषित किया गया है? मतलब छत्तीसगढ़ की सरकार द्वारा अलग से इनमें से किसे क्या किया गया है, विशेष पिछड़ी जनजाति समूह के रूप में घोषित किया गया है। क्या ये पंडो है, क्या ये भुजिया है, क्या ये कमार है, क्या ये बिरहोर है? अब हमारे पास ऑप्शंस कैसे हैं, एक और चार यानी कि पंडो बिरहोर, दो और तीन यानी कि भुंजिया कमार, तीसरा है एक और दो यानी कि पंडो और भुंजिया, और ऑप्शन दो डी है दो और चार यानी कि भुंजिया और बिरहोर। तो जल्दी से इसका जवाब देंगे। पंडो, भुंजिया, कमार और बिरहोर छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा विशेष रूप से पिछड़ी जनजाति अलग से घोषित किया गया। कौन सी आपकी ट्राइब्स हैं या फिर जनजातीय समूह हैं? तो हमारे छत्तीसगढ़ में कुल मिलाकर के सात क्या हैं, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं या फिर विशेष रूप से पिछड़ी जनजातीय समूह हैं, जिनमें से पांच जो हैं इनको क्या किया गया है, केंद्र सरकार द्वारा घोषित किया गया है, और दो जो हैं उनको राज्य सरकार द्वारा घोषित किया गया है। तो ये जो आपके केंद्र सरकार द्वारा घोषित किए गए हैं ये कौन-कौन से हैं? एक है आपका अबूझ माड़िया, अबूझ माड़िया, दूसरे हैं आपके कौन, बैगा, तीसरे हैं आपके कौन, कमार, चौथे हैं आपके कौन, बिरहोर, और पांचवे हो जाएंगे आपके कौन, पहाड़ी कोरवा, जैसा कि अभी हमने देखा। ये सभी वो हैं जिन्हें क्या किया गया है, केंद्र सरकार द्वारा घोषित किया गया है कि ये विशेष पिछड़ी जनजाति समूह होंगी। अब दो जो हमारे पास छत्तीसगढ़ के द्वारा हैं वो हैं आपके पंडो और दूसरा है भुंजिया।
इन दोनों जनजातीय समूहों को इनके पिछड़ेपन को देखते हुए छत्तीसगढ़ शासन ने अलग से क्या किया है, घोषित किया है। तो हमारे पास ऑप्शन नंबर वन और टू हो जाएगा, जो कि है हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वन एंड टू, और ये हो जाएगा हमारा क्या आंसर। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। Where is the National Youth Athletics Championship to be organized? राष्ट्रीय युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया जाना है? क्या ये भुवनेश्वर में किया जाना है, क्या ये रायपुर में किया जाना है, क्या ये दिल्ली में किया जाना है, या फिर ये बिलासपुर में किया जाना है? इसका आप लोग जल्दी से जवाब देंगे। भुवनेश्वर, रायपुर, दिल्ली या फिर बिलासपुर। हाल ही में छत्तीसगढ़ के रायपुर में राज्य स्तरीय रायपुर के स्वामी विवेकानंद स्टेडियम, जो कि कहां पर है, कोटा में, रायपुर कोटा में, यहाँ एक राज्य स्तरीय एथलेटिक्स युवा एथलेटिक्स <clears throat> सिलेक्शन चैंपियनशिप किया गया था, है ना, यानी कि चयन प्रतिस्पर्धा आयोजित की गई थी, जिसमें 29 युवा एथलेटिक्स जो है आपके राज्य के, उनको <clears throat> सेलेक्ट किया गया है इस राष्ट्रीय युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप के लिए। तो ये कहां पर होना है, भुवनेश्वर, रायपुर, दिल्ली या फिर बिलासपुर? तो इसका आंसर हो जाएगा आपके पास में ऑप्शन नंबर डी, बिलासपुर, यानी कि बिलासपुर में होने वाला है। इसके साथ में एक बहुत इंपॉर्टेंट है बात, वो ये है कि इसका 19वां संस्करण है, nineteenth edition of youth athletics championship, राष्ट्रीय युवा चैंपियनशिप जो है एथलेटिक्स की, उसका 19वां संस्करण होने वाला है कहां पर, बिलासपुर में। आगे चलते हैं। Where is Gandheshwar Mahadev temple located? Gandheshwar Mahadev मंदिर कहाँ स्थित है? सिरपुर, राजिम, दंतेवाड़ा या फिर मल्हार? गंधेश्वर महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? सिरपुर, राजिम, दंतेवाड़ा या फिर मल्हार? तो इसका आंसर आप लोगों के पास में हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ये जो मंदिर है यहाँ पर एक शिवलिंग है जो ऐसा माना जाता है लगभग ढाई हजार साल से ज्यादा पुराना शिवलिंग है। जैसे ही आप इस मंदिर में प्रवेश करेंगे आपको तुलसी की खुशबू आनी शुरू हो जाएगी, और ये जो तुलसी की खुशबू है ये आती उसी शिवलिंग से है जो इस मंदिर में है, और इसी के कारण इस शिवलिंग का नाम पड़ा है गंधेश्वर महादेव। और उस शिवलिंग के आसपास में जो मंदिर का निर्माण किया गया है वो हो जाता है आपका गंधेश्वर महादेव शिवलिंग। कहाँ पर है? सिरपुर, जो कि महासमुंद में है। <clears throat> अब देखते हैं निम्न में से कौन छत्तीसगढ़ की जनजातीय सलाहकार परिषद का पदेन सदस्य होता है, पदेन अध्यक्ष होता है?
जनजातीय सलाहकार परिषद का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? Minister in charge of tribal affairs, यानी कि जनजातीय मामलों के प्रभारी मंत्री, या फिर मुख्यमंत्री, या फिर मुख्य सचिव, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हमको मालूम है भारतीय संविधान की पांचवी अनुसूची, फिफ्थ शेड्यूल के अंडर में आर्टिकल 244 का खंड एक है। कौन सी अनुसूची की बात की हमने? पांचवी अनुसूची। और पांचवी अनुसूची के अंडर में आर्टिकल क्या है? 244 खंड एक है, क्लॉज वन है। और इसमें बोला गया है ये जो आपकी पांचवी अनुसूची है ये पूर्णतः किससे संबंधित है? ये आपके जो <clears throat> ट्राइबल एरियाज होते हैं या फिर हम बोले शेड्यूल्ड एरियाज जो हैं, अनुसूचित क्षेत्र और साथ में अनुसूचित जनजाति, इन लोगों के प्रशासन से संबंधित ये है क्या आपका अनुच्छेद, आपका अनुसूची, पांचवी अनुसूची। लेकिन ये किनको किनको छोड़ करके है? ये आपके अनुच्छेद 244 जो पांचवी अनुसूची में है, इसमें बताया गया है असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, इन चार राज्यों को छोड़ करके जितने भी ऐसे राज्य होंगे जहां पर क्या होगा, या तो अनुसूचित क्षेत्र है, वहां पर क्या करने की बात की गई है, वहां पर अनुसूचित क्षेत्रों में प्रशासन की बात करी जाती है। किसमें? इस अनुसूची पांच में। इस अनुसूची में, इस अनुच्छेद में एक बात और की जाती है कि जहां पर अनुसूचित क्षेत्र ना हो लेकिन उन राज्यों में अनुसूचित जनजाति है, तो वहां पर भी आपका कौन सा अनुसूची लागू होगा? यही अनुसूची नंबर कौन सा, <clears throat> पांचवा लागू होगा। और ये जो आपके असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम है, इनके प्रशासन संबंधित जो आपका अनुसूची है या फिर हमको पूरे मापदंड मिलते हैं, वो किसमें मिलते हैं? छठवीं अनुसूची में, सिक्स्थ शेड्यूल। ठीक है, तो ये मेजर डिफरेंस है आपका पांचवी अनुसूची और छठवीं अनुसूची में। अब ये जो आपका पांचवी अनुसूची है, इसी में ही बात की गई है किसके बारे में? Tribal advisory council, tribal advisory council या फिर जनजाति सलाहकार परिषद के बारे में बात किया गया है किसमें? आपकी पांचवी अनुसूची में। और ये बोला गया है जिन भी राज्यों में आपके अनुसूचित क्षेत्र हैं वहां पर क्या होगा, ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल या फिर जनजातीय सलाहकार परिषद का गठन किया जाएगा। और ये जनजातीय सलाहकार परिषद जो होगी, इसका काम क्या होगा? इसका काम होगा राज्य के जो गवर्नर हैं, राज्यपाल हैं, उनको राज्य में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के मामले में प्रशासन के लिए क्या-क्या कदम उठाने चाहिए, उनके लिए सलाह करेगी किसको? राज्यपाल को। और राज्यपाल अपनी रिपोर्ट देगा किसको? राष्ट्रपति को, है ना। तो ये है काम किसका? ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल का। तो अनुसूची पांच के तहत हमारे देश के कुल मिलाकर के तेरह राज्यों में, थर्टीन स्टेट्स में, थर्टीन स्टेट्स में क्या किया गया है? ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल का गठन किया गया है। बहुत आसानी से इसको याद कर सकते हैं हम, छत्तीसगढ़ प्लस इसके नेबर्स, छत्तीसगढ़ प्लस इसके नेबर्स, किसको छोड़ करके? माइनस उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश को छोड़ करके छत्तीसगढ़ और उसके सभी क्या आपके बॉर्डरिंग जो स्टेट्स हैं, जैसे कि छत्तीसगढ़, फिर आ गए हम लोग झारखंड, उड़ीसा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, है ना। तो ये कितने हो गए? छत्तीसगढ़, उड़ीसा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, <clears throat> महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और क्या बच गया? झारखंड। तो सात तो यही हो गए, ये हो गए कौन? सात, प्लस आपका गुजरात, प्लस राजस्थान और प्लस हिमाचल प्रदेश। तो ये कुल मिलाकर के अपने पास में हो गए कितने? दस ऐसे राज्य हो गए जहां पर ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल है। अब ये जो दस राज्य हैं, ये वो राज्य हैं जहां पर अनुसूचित क्षेत्र है, अनुसूचित क्षेत्र है और वहां पर क्या हो रहा है? ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल का भी गठन किया गया है। लेकिन तीन हमारे पास में और ऐसे राज्य हैं जहां पर अनुसूचित क्षेत्र नहीं है, लेकिन वहां पर अनुसूचित जनजाति होने के कारण क्या किया गया है? इस ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल या फिर किसका <clears throat> आपके जनजातीय सलाहकार परिषद का गठन किया गया है। एक हम लोग इसको फिर से देख लेते हैं, शुरू से आते हैं हम लोग फिर से। <clears throat> पांचवी अनुसूची किसके बारे में बात कर रहा है ये? ये एडमिनिस्ट्रेशन या फिर प्रशासन के बारे में बात कर रहा है। कहां पर बात कर रहा है? ये कर रहा है आपके शेड्यूल्ड एरियाज प्लस जहां पर शेड्यूल्ड एरिया नहीं है लेकिन शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, जनजाति हैं, इन दोनों जगह पर प्रशासन की बात कर रहा है कौन? अनुसूची पांचवा। ठीक है, इसके बाद में <clears throat> हमारे पास में अनुच्छेद आ गया 244 का खंड एक। इसमें हमारे क्या बोल रहा है? ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल या फिर जनजातीय सलाहकार परिषद की बात कर रहा है, जनजातीय सलाहकार परिषद की बात कर रहा है। अब यहां पर हमारे कितने राज्य हैं जिनमें अनुसूचित क्षेत्र हैं? अनुसूचित क्षेत्र, अनुसूचित क्षेत्र हैं। ये हो गए हमारे पास में कुल दस राज्य। और ये दस राज्य कैसे हम गिन रहे हैं? छत्तीसगढ़ प्लस इसके neighbours, bordering states minus Uttar Pradesh plus Gujarat, Rajasthan और प्लस क्या आपका हिमाचल प्रदेश। ये वो हैं जिनके पास में क्या है, अनुसूचित क्षेत्र हैं। इसके बाद में ऐसे जहां पर अनुसूचित क्षेत्र नहीं है लेकिन अनुसूचित जनजातियां हैं, वो कैसे, कौन कौन से राज्य हैं? तीन हैं। और ये कौन कौन से हैं? एक है आपका बंगाल, दूसरा है आपका तमिलनाडु, बंगाल है, तमिलनाडु है, और एक और आपका कौन सा हो जाएगा? बंगाल, तमिलनाडु और उत्तराखंड। बंगाल, तमिलनाडु और उत्तराखंड, उत्तराखंड। तो ये है पूरा का पूरा मामला आपका किसका, अनुसूची पांचवे का। और इसमें बोला जा रहा है क्या, कौन कौन से राज्यों को छोड़कर, तो असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। जब आप भारत का मैप देखेंगे तो असम से लेकर के जब आप काउंटर क्लॉकवाइज में चलेंगे या फिर काउंटर क्लॉकवाइज में आप अपना पेन घुमाएंगे तो असम के नीचे मेघालय, मेघालय के नीचे त्रिपुरा, त्रिपुरा के बगल में मिजोरम। तो वहां से आप लोगों को यह आसान हो जाएगा। आपको याद रखना कि किनको किनको छोड़ने बोला गया है किसमें, आपके अनुसूची पांच में। तो ये पूरा अनुसूची पांच का मामला हो जाता है। तो यहाँ पर हमारा क्या है, छत्तीसगढ़ में क्या आ जा रहा है, ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल या फिर जनजातीय सलाहकार परिषद, ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल। अभी हमने बात की, इसका काम क्या है, इसका काम है आप लोगों को, आप लोगों को नहीं, आपके राज्य के राज्यपाल को जनजातीय क्षेत्रों और जनजातियों का प्रशासन से संबंधित सलाह देना, जिससे कि वो सलाह जो है कहां पहुंच सके, केंद्र सरकार और <clears throat> राष्ट्रपति के पास में। अब देखिए इसके जो सदस्य होते हैं, मेंबर्स होंगे, ये मैक्सिमम बीस हो सकते हैं। <clears throat> मैक्सिमम क्या होंगे, ये बीस सदस्य हो सकते हैं, जिसमें से बोला जाता है तीन चौथाई जो सदस्य हैं वो <clears throat> ट्राइबल कम्युनिटी से बिलोंग करने चाहिए, वो शेड्यूल्ड ट्राइब्स या फिर अनुसूचित जनजाति के होने चाहिए। लेकिन कहां से? ये होंगे आपके राज्य की विधायिका से, राज्य की विधायिका। जैसा कि हमारे राज्य में क्या है, एकल सदनीय विधायिका है, यानी कि हमारे पास में केवल विधान परिषद है। तो ये जो 20 लोग होंगे इनमें से तीन चौथाई जो होंगे, यानी कि 15 लोग कैसे होने चाहिए आपके? अनुसूचित जनजाति से होने चाहिए, जो हमारे राज्य की विधानसभा के सदस्य होंगे। लेकिन इसी अनुच्छेद 244 की ही बात कर रहे हैं हम लोग, ये सब अनुच्छेद अनुच्छेद 244 खंड एक में मिल रहा है। अगर हमारी राज्य की विधायिका में इतने जो सदस्य हैं वो अनुसूचित जनजाति से अगर होंगे ही नहीं, तब हम क्या करेंगे? तो कोई भी जो अदर मेंबर्स होंगे, अदर शेड्यूल्ड ट्राइब्स, उनसे इस सलाहकार परिषद का जो पंद्रह सदस्य होंगे उनको फुलफिल किया जाएगा। मतलब जो पंद्रह सदस्य होंगे वो अनुसूचित जनजाति से ही होंगे। अगर विधायिका में उतने सदस्य हैं एसटी के तो वही लोग होंगे, अगर नहीं है तो कोई अन्य जो आपका अनुसूचित जनजाति समूह में विशिष्ट व्यक्ति होगा उनको इस सलाहकार परिषद का क्या बनाया जाएगा, आपका सदस्य बनाया जाएगा। और ये जो आपका परिषद होगा इसके एक्स ऑफिशियो, एक्स ऑफिशियो या फिर पदेन, पदेन अध्यक्ष होंगे कौन? आपके राज्य के चीफ मिनिस्टर, मुख्यमंत्री होंगे इसके पदेन अध्यक्ष। और ऐसे ही आपके पदेन उपाध्यक्ष होंगे, पदेन उपाध्यक्ष होंगे। और ये होंगे आपके क्या, जनजाति मंत्री, जनजाति विकास मंत्री या फिर minister in charge of tribal welfare in the state. तो ये है पूरा आपका जनजातीय सलाहकार परिषद का क्या कॉन्सेप्ट। अब हम समझते हैं हमारा क्वेश्चन क्या है, ठीक है। Who amongst the following is ex officio chairman of Tribal Advisory Council, मतलब जनजातीय सलाहकार परिषद का पदेन अध्यक्ष कौन है? तो ये हो जाएंगे आपके पास में ऑप्शन नंबर बी, मुख्यमंत्री। आगे चलते हैं। Who amongst the following is ex officio chairman of राज्य नीति आयोग। हमने राज्य नीति आयोग को भी कल बहुत अच्छे से क्या किया है, डील किया है। तो राज्य नीति आयोग के पदेन अध्यक्ष कौन होंगे ये आपको बताना है। क्या ये शहरी प्रशासन मंत्री होंगे, क्या ये राज्य सहकारी विकास प्राधिकरण के सचिव होंगे, क्या ये मुख्यमंत्री होंगे, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं।
राज्य शहरी विकास प्राधिकरण के सचिव, शहरी प्रशासन मंत्री, मुख्यमंत्री या फिर कोई नहीं। तो हमने कल ही देखा है राज्य नीति आयोग का क्या होता है, जो पदेन अध्यक्ष होते हैं वो कौन होते हैं? ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मुख्यमंत्री, चीफ मिनिस्टर होंगे यहाँ पर। और यहाँ पर एक पूर्णकालिक उपाध्यक्ष भी होगा। तो आपको यह भी बताना है कि वर्तमान में राज्य नीति आयोग के जो उपाध्यक्ष हैं वो कौन हैं, जो पूर्णकालिक उपाध्यक्ष होंगे वो कौन होंगे, या अभी वर्तमान में किन्हें नियुक्त किया गया है राज्य शासन द्वारा? अजय सिंह, विवेक डांड, अमिताभ जैन या फिर आदित्य मिस्त्री। अजय सिंह, विवेक डांड, अमिताभ जैन या फिर आदित्य मिस्त्री, इनमें से किन्हें राज्य नीति आयोग का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है <clears throat> राज्य सरकार द्वारा? तो इसका आंसर हो जाएगा आप लोगों के पास में option number A, Ajay Singh. Ajay Singh को वर्तमान में क्या बनाया गया है? राज्य नीति आयोग का उपाध्यक्ष बनाया गया है। आगे चलते हैं। Match the following developmental authorities with tribes, मतलब ये है आपके जनजातीय विकास प्राधिकरण, विकास प्राधिकरण। छत्तीसगढ़ में जो जनजातियों के विकास के लिए प्राधिकरणों का गठन किया गया है, उनके स्थान को उनके ट्राइब से आप लोगों को क्या करना है, मैच द फॉलोइंग करना है। तो यहाँ पर एक तरफ आपको दिया हुआ है आदिवासी या फिर जनजातीय समूह, बैगा, कमार, पहाड़ी कोरवा और पंडो। पांडा नहीं है जी, ये पंडो है। और एक तरफ आपको दिया हुआ है सूरजपुर, गरियाबंद, कबीरधाम और अंबिकापुर। मैच द फॉलोइंग आप लोगों को करना है। चलिए भाई, मैच द फॉलोइंग कीजिए। आपके छत्तीसगढ़ में छह, छह जनजातीय विकास प्राधिकरण हैं। एक है आपका विशेष पिछली, पिछड़ी जनजातीय समूह। आइए, छत्तीसगढ़ में छह क्या हैं? जनजाति विकास प्राधिकरण है। और ये छह कौन कौन से हैं? पहला है आपका <clears throat> बैगा, या फिर बैगा के लिए दो हैं, दो। तो ये आपको ऐसा होगा, विशेष पिछड़ी जनजाति, विशेष पिछड़ी जनजाति बैगा, मेरी हिंदी की मात्राएं थोड़ी सी गड़बड़ हैं तो उसके लिए आप सभी उसको इग्नोर करके चलेंगे। विशेष पिछड़ी जनजाति बैगा अभिकरण या फिर प्राधिकरण, ये आपके पास में दो हैं सेम। तो एक आपका है कबीर धाम में और दूसरा है आपका कहाँ, गौरेला पेंड्रा मारवाही में। इसके बाद में तीसरे नंबर पर आ जाएंगे आपके अबूझ माड़िया, विशेष पिछड़ी जनजाति अबूझ माड़िया, अबूझ माड़िया विकास अभिकरण, विकास अभिकरण या फिर प्राधिकरण, दोनों में से कोई भी लिखेंगे एक ही बात है। ये है आपका नारायणपुर में। फिर चौथा हो जाएगा आपके पास में विशेष पिछड़ी जनजाति कमार विकास, कमार विकास अभिकरण, और ये हो जाएगा आपका कहाँ, गरियाबंद में। ये हो जाएगा आपका कहाँ पर, गरियाबंद में। फिर आपके पास में हो जाएगा विशेष पिछड़ी जनजाति पहाड़ी कोरवा, पहाड़ी कोरवा विकास प्राधिकरण, और ये हो जाएगा आपका अंबिकापुर में, यानी कि सरगुजा जिले में। और एक फाइनली आपके पास में बच जाता है, ये दो जनजातियों को मिलाकर बनाया गया है, एक है आपका बिरहोर और दूसरा है पहाड़ी कोरवा। तो पहाड़ी कोरवा एवं बिरहोर जन विकास अभिकरण, और ये कहां पर है आपका, ठीक है, तो विशेष पिछड़ी जनजाति पहाड़ी कोरवा एवं बिरहोर, इसका जो विकास अभिकरण है ये हो जाएगा आपका जशपुर जिले में। ठीक है, तो ये हो गया हमारा बैगा के लिए दो हैं, एक कबीरधाम में है, एक गौरेला पेंड्रा मारवाही में है, <clears throat> अबूझ माड़िया के लिए नारायणपुर में है, कमार के लिए गरियाबंद में है, पहाड़ी कोरवा के लिए अंबिकापुर में है, और पहाड़ी कोरवा और बिरहोर दोनों को मिला करके कौन सा है, जशपुर में है। यानी कि हमारे बिरहोर एक ऐसा जनजातीय समूह है जिसके लिए अलग से कोई विकास अभिकरण नहीं बनाया गया है, उसे अटैच कर दिया गया है किससे, पहाड़ी कोरवा के साथ में। तो यहां से हम लोग मैच कर लेंगे अपना। बैगा जो है <clears throat> Kabir धाम में गया, कमार जो है वो कहाँ जाएगा, गरियाबंद में, पहाड़ी कोरवा अंबिकापुर में। और पंडो है ये कहाँ पर आपका? सूरजपुर में। तो हमने इसके पहले जो देखा वो कहाँ पर देखा? ये सभी वो आपकी जनजातियां हैं जो किसके द्वारा <clears throat> नोटिफाई की गई हैं? सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर केंद्र सरकार के द्वारा। और राज्य सरकार के द्वारा भी दो नए क्या बनाए गए हैं, दो अलग से विशेष पिछड़ी जनजातियां हैं जिनको क्या किया गया है, नोटिफाई किया गया है उनके पिछड़ेपन को देखते हुए। तो इनके लिए भी अभिकरण का निर्माण किया गया है। और ये दोनों कौन-कौन है? पहला है आपका पंडो और पंडो विकास अभिकरण, मतलब ये कैसा लिखाएगा? विशेष पिछड़ी जनजाति पंडो विकास अभिकरण, particularly vulnerable tribal group Pando development authority. कहां पर है ये? सूरजपुर में। और वैसे ही आपका भुंजिया, वही विशेष पिछड़ी जनजाति भुंजिया विकास अभिकरण, particularly vulnerable tribe Bhunjia development authority, ये है आपका गरियाबंद में। तो यहां से फिर हम लोग अपना मैच द फॉलोइंग कर लेते हैं। पंडो का हमारे क्या मिल गया? सूरजपुर। और गरियाबंद में कमार, और कमार के साथ में एक और किनका है? भुंजिया का। ठीक है, चलिए तो यहाँ से ऑप्शन से अब मैच करते हैं। ए का थ्री किसमें है? वन टू थ्री इन तीनों में है, मतलब ऑप्शन डी हमारा कैंसिल हो जाएगा। फिर बी का क्या है? टू है, तो बी का टू किसमें आएगा? बी का टू ये दोनों में है, ठीक है, तो ये ऑप्शन हमारा हो गया कैंसिल। इसके बाद में पहाड़ी कोरवा का क्या है? अंबिकापुर, यानी कि थ्री का फोर है, थ्री का फोर किसमें है? ये है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारे लिए हो जाएगा क्या आंसर। ठीक है, तो टोटल हमारे पास में कितने अभिकरण हैं या फिर अथॉरिटीज हैं विशेष पिछड़ी जनजातियों के लिए? तो ये है आपके पास में कितने? छह। ठीक है, तो यहां से ऑप्शन आपका हो गया ऑप्शन नंबर सी। <clears throat> अगला क्वेश्चन चलते हैं। How many tribal development cells are operational in Chhattisgarh? मतलब छत्तीसगढ़ में कितने आदिवासी विकास प्रकोष्ठ हैं? ये प्रकोष्ठ की बात की जा रही है। अभी तक हमने किसकी बात की है? अथॉरिटी की बात की है, अथॉरिटी या फिर अभिकरण या फिर प्राधिकरण की बात की गई है। अब ये जो छह आपके <clears throat> अभिकरण है, प्राधिकरण है, इनका जो एक्चुअल में इंप्लीमेंटेशन का विंग है, जो एक्चुअली क्या करेगा, धरातल पर काम को कराएगा, वो है कौन? आपका जनजातीय विकास प्रकोष्ठ या फिर सेल्स। और ये हमारे छत्तीसगढ़ में कितने हैं, इसका आपको आंसर देना है। सात हैं, आठ हैं, नौ हैं या दस हैं। A seven, B.
एट, सी नाइन या फिर D ten. A seven, B eight, C nine या फिर डी टेन, क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर आप लोगों के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नौ प्रकोष्ठ है या फिर नाइन ट्राइबल डेवलपमेंट सेल्स हैं जो छत्तीसगढ़ में काम कर रहे हैं और किनके अंडर में काम कर रहे हैं? ये काम कर रहे हैं अथॉरिटीज के या फिर अभिकरणों के अंडर में काम कर रहे हैं। अगला देखते हैं, how many tribal development authorities are operational in Chhattisgarh. अभी हमने बात किया क्या, छत्तीसगढ़ में कितने आदिवासी विकास प्राधिकरण हैं, तो हमने इसका आंसर देख लिया है ऑप्शन नंबर ए हमारे पास में क्या है, छह अभिकरण है। अगला देखते हैं, from which state does Neenu Itteya the first general manager of South East Central Railway belongs to. दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे की पहली महाप्रबंधक, पहली महिला महाप्रबंधक है ये, पहली महिला महाप्रबंधक नीनू इत्तेयरा किस राज्य से संबंधित हैं? केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक या फिर आंध्र प्रदेश? केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश या फिर कर्नाटक, कौन से राज्य से हमारे साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे की पहली महिला महिला <clears throat> जनरल मैनेजर बिलोंग करती हैं, ये आप लोगों को बताना है। केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक या फिर आंध्र प्रदेश। तो इसका आंसर हो जाएगा आप लोगों के पास में ऑप्शन नंबर बी तमिलनाडु। तो ये है आपके क्या, तमिलनाडु से संबंध रखती हैं ये मैडम। और यहाँ पर खत्म होता है आज का हमारा एमसीक्यू सेशन जो बेस्ड था हमारे मंडे पर, जो हमने छत्तीसगढ़ current affairs को डील किया था सब्जेक्टिव, उस पर बेस्ड हमारा ये current affairs का एमसीक्यू सेशन था। कल यानी कि वेंसडे को हम नेशनल और इंटरनेशनल जो भी समसामयिकी घटनाएं हैं, current affairs हैं, उनको सब्जेक्टिव वे में डील करेंगे। फिर थर्सडे को उसका एमसीक्यू डील करेंगे। तब तक आप लोग इस वीडियो को देखेंगे, स्व अवलोकन करेंगे, बेल आइकन प्रेस करेंगे और हमारे साथ बने रहेंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।